नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। मैं Niraj dangwal. सुबह से ही देख सकते हैं कितनी झमाझम बारिश चल रही है और बर्फ से लिपाई कर रही है, देख सकते हैं। तो हरेले के शुभागमन के लिए यहाँ पे इस तरह से घरों की सफाई की जाती है। ये देख सकते हैं पहाड़ में इस तरह से चाय और पकौड़े का आनंद लेते हैं जब भी इस तरह से बारिश वाला मौसम होता है ना। ये ज़मीन के अंदर से यहाँ पे एक होल बना हुआ है और इस होल से ये पानी आ रहा है। लोगों का हुजूम देख सकते हैं वहाँ पे आप। अभी तो रथ यात्रा प्रारंभ हुई नहीं है, जैसे प्रारंभ हो जाएगी तो उसके बाद देखना आप। तो अभी मम्मी यहाँ पे छनाई करने लग गई है। ये मिट्टी है, काली मिट्टी, जो ये ढकनी है जो हमने बना रखी है, जिसमें हम लोग Harele ki buwai करते हैं। ये अनाज है जो सात प्रकार के अनाज इसमें बोए जाते हैं। तो सात अनाज होते हैं और सातों अलग अलग लेयर्स में इसको बोया जाता है।
जौ, गेहूँ, मक्का, धान, तिल।
नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। मैं Niraj dangwal Nandan Kanan homestay Mukteshwar से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Nandan Kanan homestay में। तो आज हमारे उत्तराखंड के पहाड़ों में, विशेष रूप से जो हमारा कुमाऊं रीजन है, यहाँ हमारे पहाड़ों में हरेले का उत्सव मनाया जाता है। और आज Harele ki buwai है, मतलब आज से हरेले का कह सकते हैं कि शुभारंभ हो जाता है। तो आज के दिन हरेले की बुआई होती है, जिसमें सात अनाजों को बोया जाता है। और विशेष रूप से इसके लिए काली मिट्टी, जो कि उपजाऊ मिट्टी होती है, वो जंगल से ला करके उसको सुखा करके उसको पूरा छान करके कुछ हम लोग ढकनी बनाते हैं। उस ढकनी में इस मिट्टी को रख करके और सात लेयर में, अलग अलग लेयर में सात अनाजों को बोया जाता है। और आज से नौ दिन तक लगातार इसकी निराई गुड़ाई होती है, मतलब पूरी केयर होती है, पानी डाला जाता है। और नौवें दिन इसकी प्रॉपर तरीके से गुड़ाई करके और दसवें दिन इसको काटा जाता है। उस दिन हरेले का उत्सव मनाया जाता है। तो आज इसकी बुआई है, तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ किस तरह से इसकी हम लोग बुआई करते हैं और किस तरह से इसका शुभारंभ होता है। और मौसम देख सकते हैं, सुबह से ही भयंकर बारिश चल रही है। सुबह क्या मतलब, अभी तो लगातार पाँच छः दिनों से बारिश चल रही है और आज तो बारिश के साथ साथ तूफान भी आ रहा है, मतलब तेज़ हवाएं चल रही हैं। बैकग्राउंड में भी आप देख सकते हैं इतनी तेज़ हवाएं चल रही हैं और ये बहुत ही नुकसानदायक स्थिति अभी हो चुकी है। तो ऐसे में एक बार मैं आपको दिखाता हूँ क्या स्थिति है बाहर मौसम के, उसके बाद फिर आपको चलते हैं और कैसे हम लोग इसकी बुआई करते हैं उसकी तरफ ले चलता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग, बने रहिए हमारे साथ में। तो आज सुबह से आप देख सकते हैं झमाझम बारिश चल रही है और मौसम विभाग ने पूर्वानुमान के अनुसार चेतावनी दे रखी है कि भारी बारिश आज होगी, उसी के अनुसार लगातार बारिश चल रही है। चलिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने किचन के अंदर। यहाँ पर मम्मी जो है पहले घर की सफाई करी, गोबर से लिपाई कर रही है, देख सकते हैं। तो हरेले के शुभागमन के लिए यहाँ पे इस तरह से घरों की सफाई की जाती है। तो गोबर जिसे सबसे पवित्र माना जाता है, उससे सारे घरों की लिपाई की जाती है। पूरे घरों को देख सकते हैं इस तरह से लिपाई करके घरों की सफाई की जा रही है। और ये गोबर, क्योंकि गोम गोमूत्र और गोबर को एक मात्र एक दर्जा दिया गया है, और साथ ही साथ में जितने भी हमारे जैसे चूल्हा है, चूल्हे को भी इसी गोबर से लिपाई करके इस तरह से पूरा साफ करके इसको क्लीन किया जा रहा है और पूरे गोबर से इसकी लिपाई की जा रही है।
और साथ ही साथ में जितनी भी हमारी दीवारें होती हैं उसको भी गोबर और पानी को मिक्स करके लेप बनाया जाता है और इससे पूरे घर की इस तरह से लिपाई की जाती है। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से लिपाई की जा रही है। और साथ ही साथ में जो हमारी वॉल्स होती है, दीवारें होती हैं, उसको भी गोबर से पूरी तरह से लेप दिया जाता है। ये देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे लिपाई चल रही है। तो आज लगातार बारिश हो रही है सुबह से, तो बारिश में अगर पकौड़े मिल जाए ना तो मज़ा ही कुछ और है। तो अभी पिंकी जस्ट बना के लाई है पकौड़े, और ये शायद चोलई के और आलू के मिक्स करके पकौड़े बने हुए हैं। साथ में है सॉस, टोमेटो सॉस। और अब बाहर देख सकते हैं भयंकर बारिश हो रही है और ऐसे में पकौड़ी का स्वाद आनंद दे देता है, क्योंकि बारिश में ना सब बोर होते हैं, तो ऐसे में अगर पकौड़ी मिल जाए, साथ में लोग चाय पीते हैं, हालांकि मैं तो चाय नहीं पीता, लेकिन अगर चाय और पकौड़े मिल जाए तो फिर बात ही क्या है। तो चलिए आप सब भी एंजॉय कीजिए पकौड़े, पहाड़ के पारंपरिक पकौड़े, जो कि चोलई की सब्जी जो होती है ना उससे, पत्तों से और साथ ही साथ आलू से बन के आए हैं। तो आज लगातार बारिश चल रही है, तो ऐसे में घरों में आराम से बैठ कर के ही सारे काम होते हैं, मतलब सभी लोग इधर उधर घरों में जाकर के बैठते हैं। तो इधर चाची ताई जो लोग आए हुए हैं और साथ ही साथ में चाय और पकौड़े भी। तो ये देख सकते हैं पहाड़ में इस तरह से चाय और पकौड़े का आनंद लेते हैं। जब भी इस तरह से बारिश वाला मौसम होता है ना, तो ऐसे लोग एक दूसरे के घर में जाकर के बैठते हैं और मस्त होकर के पकौड़े का आनंद लेते हैं, क्योंकि विशेष रूप से चाय और पकौड़ी पहाड़ों में विशेष रूप से ऐसे मौसम में आनंद देने के लिए यही रहता है। ये देख सकते हैं कितनी झमाझम बारिश चल रही है और सुबह से लगातार बारिश चल रही है। और आज तो पूरी भयंकर चेतावनी दी गई है मौसम विभाग के द्वारा कि भयंकर बारिश होगी, और उसी के अकॉर्डिंग देख सकते हैं किस तीव्रता की बारिश चल रही है और लगातार सुबह से बारिश चली जा रही है। तो बारिश जारी है और इसी के बीच में मैं अभी जस्ट आया हूँ अपने खेतों में। खेतों में एक चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, यहाँ पर बहुत ही यूनिक चीज़। यूनिक चीज़ क्या मतलब, पहाड़ों में जब बारिश होती है ना तो उसका असर क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। एक बार मैं रियर कैमरे से आपको दिखाता हूँ, देखिए ये मैं अभी खेत में आया हुआ हूँ और बारिश के कारण यहाँ देखिए कितना सारा पानी नीचे, ये देखिए ये सारा पानी जो है यहाँ पर इकट्ठा हो रहा है। ये ये अभी खेत में हूँ मैं और खेत में देखिए इतना सारा पानी, और ये पानी एकदम साफ पानी है। और ये एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ देखिए, ये देखिए ये ज़मीन के अंदर से यहाँ पे एक होल बना हुआ है और इस होल से ये पानी आ रहा है। तो मतलब ये आप सोचिए, यहाँ पे कोई नाली नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये पीछे खेत की मेड़ है, ऊपर रास्ता है और रास्ते का पानी अलग जा रहा है, वो गंदा पानी जा रहा है वहाँ से। लेकिन यहाँ पे देखिए ये जो छेद है, इस छेद से पानी निकल रहा है। ये देखिए यहाँ से जो पानी निकल रहा है, मैं एक बार पानी दिखाता हूँ कैसा है आपको।
ये देखिए एकदम नीट एंड क्लीन साफ पानी। तो मतलब यहाँ पे क्या होता है, जब बारिश होती है एक्सेस तो होता है क्या ना, यहाँ पे पानी के स्रोत खुल जाते हैं। तो यहाँ पे ये कोई स्रोत खुल गया है जिसकी वजह से यहाँ पे इस तरह से ये पानी इकट्ठा हो रहा है। और ये पानी एकदम नीट एंड क्लीन साफ पानी है, मतलब एडिबल वाटर है जिसको हम लोग खाने पीने में यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से जब बारिश होती है ना, बहुत सारे स्रोत खुल जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पे ज़्यादा नुकसान होने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि खेत टूट जाएंगे ऐसे में जब स्रोत खुलेंगे तो। अब इस खेत में आप देखिए कितना सारा पानी भरा हुआ है, ये इसकी निकासी नहीं होगी तो ऑब्वियसली ये खेत टूट जाएगा। तो मैं इसकी निकासी करने के लिए कुछ व्यवस्था करता हूँ यहाँ पे। तो आज भगवान जगन्नाथ जी की पावन पवित्र रथ यात्रा भी है। तो भगवान जो कि जगत के नाथ है, उनकी रथ यात्रा अभी उड़ीसा में जगन्नाथपुरी में लाइव मैं सुबह से टीवी में के सामने बैठा हुआ हूँ, तो लाइव देख रहा हूँ। एक बार आपको भी दीदार करता हूँ भगवान की पावन पवित्र रथ यात्रा का। जस्ट रथ यात्रा प्रारंभ होने वाले, अभी तक जाके जो सरमरी थी, जो भगवान को मंदिर के अंदर से बाहर लाया गया और रथ में विराजमान किया गया, उसके बाद अब भगवान का रथ तैयार है यहाँ से निकलने के लिए। चलो आपको भी दीदार करा देते हैं भगवान की रथ यात्रा का, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं भगवान का पावन पवित्र रथ यहाँ पे तैयार है और ये ताल ध्वज है जो कि भगवान बलराम जी का रथ है। तो सबसे पहले भगवान बलराम जी का रथ चलता है, फिर माता सुभद्रा का, उसके बाद जो चलता है भगवान जगन्नाथ जी का रथ चलता है। तो तीनों रथ यहाँ से प्रस्थान करते हैं गुंडीचा मंदिर के लिए, जो कि करीब साढ़े तीन चार किलोमीटर की डिस्टेंस है भगवान जगन्नाथ के श्री मंदिर से। तो ये देख सकते हैं कितना भयानक कितना भयानक जन सैलाब यहाँ पे एकत्रित हुआ है रथ यात्रा में शामिल होने के लिए। तो अभी कुछ ही क्षणों में भगवान के रथ यहाँ से प्रस्थान करेंगे आगे गुंडीचा मंदिर के लिए। ये पावन पवित्र जगन्नाथपुरी के दर्शन देख सकते हैं, सामने तीनों रथ खड़े हैं यहाँ पे, जगन्नाथ जी का और माता सुभद्रा का और भगवान बलराम जी का। और साथ ही साथ में लोगों का समुद्र यहाँ पे आम पब्लिक को मंदिर से करीब पचास सौ मीटर की डिस्टेंस तक के दायरे में रोक लिया जाता है। ये देख सकते हैं भारी जन सैलाब एकत्रित हुआ है श्री जगन्नाथपुरी धाम में। तो अभी जब रथ यात्रा प्रारंभ हो जाएगी उसके पश्चात जो सैलाब है ना वो उसके दीदार होंगे, मतलब पूरा समुद्र यहाँ पे कह सकते हैं, लोगों का समुद्र इकट्ठा हुआ है। तो ये ये लाल झंडा मतलब यहाँ से प्रस्थान की तैयारी है। और ये देख सकते हैं भगवान का तालध्वज बलराम जी का रथ पहले चल रहा है, ये यहाँ से रथ यात्रा प्रारंभ हो रही है।
भगवान विष्णु रामेश्वरम स्नान करने जाते हैं,
प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी भी यहाँ पे आई हुई हैं भगवान के दर्शन करने के लिए रथ यात्रा के।
चुका हूँ, मैंने अपने आप को संपूर्ण रूप से तुम्हें समर्पित कर दिया है।
ये लोगों का हुजूम देख सकते हैं वहाँ पे आप। अभी तो रथ यात्रा प्रारंभ हुई नहीं है, जैसे प्रारंभ हो जाएगी तो उसके बाद देखना आप क्या हुजूम दिखता है वहाँ पे, सिर ही सिर नजर आते हैं, मतलब समुद्र कह सकते हैं एक तरह से वहाँ पे।
और ये हाथ ऊंचे करना इसी बात को दर्शाता है कि अब मैंने अपना दायित्व लेना छोड़ दिया है, अब मेरा दायित्व तुम्हारे हवाले है, मैं तुम्हें अपने आप को समर्पित करता हूँ प्रभु।
और वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, इसलिए वहाँ पे ना ये पानी की बौछारें फुहारें मारी जा रही हैं लोगों के ऊपर।
ऐसा कहकर अपने आप को प्रभु जब समर्पित कर देता है, तब भगवान ठीक उसी प्रकार से उनकी उनकी आवाज को सुनते हैं, उन्हें सुनते हैं।
तो अभी बैरिकेटिंग को हटा दिया गया है और अब रथ के निकट सभी लोग जा रहे हैं और जस्ट रथ यात्रा यहाँ से प्रारंभ होने वाली है। ये तीनों रथ और सारे लोग यहाँ पर आ चुके हैं जय जगन्नाथ का जयघोष करते हुए, और तीनों रथ के साथ में अब रथ यात्रा जस्ट प्रारंभ होने वाली है।
जिस प्रकार से एक छोटे से बालक को खेलता हुआ देखकर माँ अपने कार्यों में व्यस्त रह जाती है, उनका ध्यान उस।
जय जगन्नाथ। तो अभी मम्मी यहाँ पे छनाई करने लग गई है। ये मिट्टी है, काली मिट्टी जो लेके आए हैं खोद के, ये देख सकते हैं। छनाई करने के बाद ये ऐसी हो जाती है बिल्कुल बारीक, और अभी इसमें से जितने भी कंकड़ उंकड़ होंगे एक्स्ट्रा मटेरियल वो इस तरह से निकाल लिया जाता है। तो ये ऐसी मिट्टी है जो हम पहले इसको खोद के लाए थे। एक बार मैं दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं, ये खोद के लाए थे जिसमें ये पूरे कंकड़ वगैरह लकड़ी वगैरह सब कुछ है। तो ये जंगल से लाते हैं, पेड़ों के नीचे, बांस के पेड़ों के नीचे, इसलिए देख सकते हैं बांस के पत्ते वगैरह सब इसमें है। तो इसी को यहाँ पर से ऐसे छान लिया जाता है, ये देख सकते हैं। छानने के बाद में इस तरह से बिल्कुल बारीकी हो जाएगी। तो जब बारीक हो जाती है तो प्रॉपर तरीके से ये बहुत ही उपजाऊ होती है काली मिट्टी, इसलिए इसको हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये मिट्टी हमने बहुत पहले इसको एक हफ्ते पहले करीब खोद के लाए थे, तो सुखाने के लिए रखी हुई थी और आज प्रॉपर तरीके से जब ये सूख चुकी है तो इसकी यहाँ पे छनाई करके आज हम इसको हराई के बुलाई के लिए इसको तैयार कर चुके हैं। और अब जस्ट तैयारी है Harele ki buwai की, शाम का समय हो चुका है और आज बारिश भी हो रही है। आज का दिन बहुत ही शुभ है क्योंकि भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा भी चल रही है। तो चलिए पहले बुआई कर लेते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से इसकी बुआई करते हैं। मम्मी मिट्टी लेकर जा रही है अंदर और अंदर इस कमरे में हम इसकी बुआई करते हैं। और पीछे वो ढकनी भी रखी हुई है जिसमें हम लोग इसकी बुआई करते हैं, वो भी एक बार आपको दिखाता हूँ। तो ये वो ढकनी है जो जो हमारे यहाँ पे गेहूँ होता है, गेहूँ के जो डंडियाँ होती हैं, नौला इसे हम लोग कहते हैं, उसकी ये बनाई गई हैं। और चार ढकनी हम लोग बनाते हैं पारंपरिक तरीके से, पहले से चार ढकनी की परंपरा यहाँ पे चली रही थी, तो हम लोग उसी को फॉलो कर रहे हैं। तो इस तरह से इसको बनाया गया है, इसमें हम लोग इनकी बुआई करते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये चार ढकनियाँ बनाई गई हैं, ये देखिए। तो चलिए ढकनियों को लेकर के अंदर चलते हैं और फिर यहाँ पे बुआई करने वाली है मम्मी, तो आपको दिखाता हूँ किस तरह से हम लोग इसकी बुआई करते हैं। तो कोई भी शुभ कार्य होता है तो उससे पहले तिलक बनाया जाता है, अक्षत चंदन तिलक। तो क्योंकि Harela बुआई आज हो रही है तो ये शुभ कार्य है, इस अवसर पे पहले तिलक बना करके सबको तिलक लगाया जाता है और उसके पश्चात फिर Harele ki buwai की जाएगी। तो इस तरह से देख सकते हैं मम्मी ने तिलक बना लिया, अब ये खुद को तिलक लगा रही है, उसके पश्चात सभी लोगों को ये तिलक लगाया जाएगा।
और एक और चीज़ मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ये सारी ढकनी और जो मिट्टी हम लोग लाए थे ये, और साथ ही साथ में ये अनाज है, जो सात प्रकार के अनाज इसमें बोए जाते हैं। तो अभी तो मुझे इसमें गेहूं दिख रहा है, मक्का दिख रही है और साथ में जौ दिख रहा है। तो तीन चीज़ें दिख रही हैं, वैसे सात प्रकार के अनाज होते हैं, बाकी वो मम्मी बताएगी। तो ये हमारे घर की अपनी थाली है, ये नीचे से आई है, नीचे वाले ताऊजी लोगों के घर से, और ये आई है पार वाले ताऊजी लोगों के घर से। तो तीन परिवारों का हम लोग यहाँ पर Harela बोते हैं। इस तरह से ये सारा अनाज भी है। और अब ये जो ढकनी है इनका पूजन हो रहा है, मतलब इनमें अक्सर चंदन चढ़ा करके इनकी पूजन की जा रहा है। और अब जो है तैयारी चल रही है Harele ki buwai की। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग बुआई प्रारंभ कर रहे हैं। ये सारे अनाजों को इसमें मिक्स कर लिया जा रहा है, जितने भी अनाज हैं सभी को इन प्लेट्स में मिक्स कर लेते हैं। ये प्लेट भी देता हूँ। तो ये सभी को मिक्सअप करके चारों में इक्वली, मतलब बराबर बराबर बोया जाएगा। ये देख सकते हैं, ये शायद धान है, ये देख सकते हैं धान। तो इस प्रकार से इसकी बुआई की जा रही है। इसमें देखिए सबसे पहले नीचे से हाथ से मुट्ठी भर के इसमें मिट्टी रखी जा रही है और फिर इसमें अलग अलग लेयर्स में ये अनाज बोया जाता है। ये देखिए, ये पहली लेयर बोई जा रही है इसकी। अब ये देख सकते हैं, फिर मिट्टी डाल दी और इसमें अब दूसरी लेयर डाली जाएगी। तो सात अनाज होते हैं और सातों अलग अलग लेयर्स में इसको बोया जाता है। तो हर ढकनी में जितनी चार ढकनी है तो चार की चार ढकनियों में सात लेयर्स में ये अनाज बोए जाएंगे। ये देखिए, तो ये ढकनी तैयार हो चुकी है, इसमें सात लेयर्स बो चुके हैं और इसी तरह से अब अन्य जो ढकनियाँ हैं उन सभी को बो लिया जाएगा।
तो फाइनली चारों ढकनियों में Harela बोया जा चुका है और अब इनमें धीरे धीरे जल डाल करके इसकी सिंचाई की जाएगी। तो ये चारों में अभी मतलब आज जिसको बोया जा रहा है और आज से नौ दिन तक इनका पूरा इसमें रोज़ पानी डाला जाएगा और नौवें दिन इसमें निराई गुड़ाई होगी और आज से दसवें दिन इसको हरेले को काटा जाएगा। तो हरेले की जो त्यौहार है ये हरियाली के रूप में इसको माना जाता है और जैसे जैसे इसका जिसका Harela जितना बड़ा होता है ऐसा कहा जाता है कि उसके घर में उतनी संपन्नता, उतनी हरियाली, उतनी खुशहाली उसके घर में आएगी। तो खुशहाली का प्रतीक हरेले के पर्व को, हरियाली के प्रतीक हरेले के पर्व को आज इसके मनाने का प्रथम दिवस है, मतलब आज से बुआई हो रही है तो आज से इसकी शुरुआत हो गई है। और आज से दसवें दिन हरेले का, जिस दिन Harela काटा जाएगा उस दिन हरेले को उत्सव के रूप में मनाया जाता है और विशेष रूप से उस दिन पकवान बनाए जाते हैं। और अब यहाँ पे इसमें देख सकते हैं इस तरह से इसमें, क्योंकि अभी मिट्टी एकदम भुरभुरी मिट्टी है तो इसमें जल डाला जा रहा है, तो एकदम से जब तक पानी नीचे नहीं सोख ले तब तक इसमें पानी डाला जाता है इस तरह से। इसको परात में इसीलिए रखा है क्योंकि इसमें से पानी रिसेगा अभी, क्योंकि ये बिल्कुल फ्रेश भी मिट्टी है तो जो पानी रिसेगा वो सारा परात में इकट्ठा हो जाएगा, क्योंकि नीचे अगर रखेंगे तो सारा पानी नीचे गिर जाएगा, इसलिए इसको यहाँ पे रखा जा रहा है। और जहाँ पे जब मिट्टी बैठेगी, क्योंकि अभी इसमें पानी पड़ेगा तो मिट्टी पानी सोखेगी और पानी सोखने के बाद मिट्टी बैठेगी, तो जहाँ ज़रूरत पड़ेगी उतना फिर इसमें अगेन ऊपर से मिट्टी डाली जाएगी। देख सकते हैं इसमें से जो पानी निकल रहा है नीचे परात में उसको इकट्ठा कर लेते हैं। फाइनली ये चारों में इस तरह से जल डाला जा रहा है। और ये जो Harela होता है इसको एक कमरे में, मतलब बंद कमरे के अंदर ही इसको बोया जाता है और पूरे नौ दिन तक इसको यहीं पे कमरे में बंद करके रखा जाएगा, मतलब धूप इसको नहीं दिखाते हैं, सनलाइट से दूर रखा जाता है। और उसके बाद भी जो परिणाम होता है नौ दिन के बाद आप देखना कि कितना बड़ा Harela हो जाता है, मतलब नौ ही दिन में करीब डेढ़ फीट दो फीट बड़ा हो जाता है। तो ये है कि अगर हम इस तरह से Harela, क्योंकि ये त्यौहार है, त्यौहार के रूप में इसको मनाते हैं, तो इसके पीछे आध्यात्मिक महत्व भी है। तो आध्यात्मिक और पौराणिक महत्व होने के कारण जो Harela है ना, नौ दिन में फसल इतनी बड़ी हो जाती है। और दरअसल खेतों में अगर ऐसे फसल बोते हैं तो नौ दिन नहीं, उसको महीने लग जाते हैं ज़मीन में अंकुरण होने में ही। फाइनली ये चारों हमारी ढकनियाँ तैयार हैं जल डाल करके, और अब इनको हम लोग ये क्रेट्स में रख लेते हैं क्योंकि यहाँ पे सेफ रहेगा, कोई भी इसको यहाँ पे टच नहीं करेगा। और वैसे भी इस रूम में इनको अलग ही रखा जाता है सबसे, क्योंकि शुद्ध तरीके से इसको बोया जाता है और शुद्ध तरीके से ही इनको यहाँ पे रखा जाता है। तो अशुद्ध अवस्था में कोई भी व्यक्ति इनके संपर्क नहीं कर सकता है, इसलिए चारों को हमने यहाँ से इस तरह से इस बॉक्स के अंदर क्रेट में रख लिया इनको।
तो फाइनली Harela बुआई हो चुकी है और मम्मी से थोड़ा सा जान लेते हैं कि इसके पीछे जो हमने सात अनाज बोए हैं कौन कौन से अनाज हैं और साथ ही साथ में नौ दिन में इसके जो कार्यक्रम रहता है किस तरह से इसकी देख रेख करते हैं। मम्मी बता कि आज जो हरियाल बरखा कतुक प्रकार का अनाज में बोए जने और क्या महत्व से त्योहार पछिल में।
आज ये हरियाव है, आप ये हरियाव शुरुआत में ये हरियाव जो बोई जाए जड़ हरियाई कही जा, ये शुरुआत हुई ये जड़ हरियाई यही बेटी सब पेड़ पौधे जो थे ये सब इधर हरियाली हुई। और हर क्या चीज़ में घर अपन घरों में जैसे हरिया बोई जाऊँ ज़्यादा बढ़िया हरिया हो तो ज़्यादा हरियाली घर में ले और ये में सात प्रकार अनाज बोई जाने, कोई पाँच प्रकार बोईने, मैं सात प्रकार बोई करूँ। जौ, गेहूँ, मक्का, धान, जू, तिल, मांस, यो सात प्रकार अनाज बोई मैं। और यो ये आज ये कोई नौ दिन हूँ, दस दिन हूँ, ग्यारह दिन हूँ। अब यो हमार दस दिन पढ़न र और जेल जेल भी बुरा हो उनीहरू ग्यारह दिन पढ़। और ये और कोही का नौ दिन पढ़ जो रात अब कोई भोले बुरा रात नौ दिन पढ़ तो उस दिन नौ दिन कटेल जैसी फिर बाद मंदिरों में गए चढ़ाई जल बाद अपन घरों में गए अपन खोला में ढेपिए अपन यो अपन जो छ ढेली में लगाई जल। यो हरियाली तो उ बाट हरियावटी सब कुछ हरियाली पेड़ पौधे जो छ सब चीज में हरियाली है। किनकि ये क्यों जड़ हरियाली का नहीं गई, जड़ हरियाली पहले बेटी चली आ रहे।
तो Harele ki buwai हो चुकी है और अब सभी लोगों को तिलक लगाया जा रहा है, क्योंकि हरेले को बहुत शुद्ध तरीके से बोया जाता है। पहले पूरे मकान की साफ सफाई की जाती है, गोबर से लिपाई की जाती है, उसके पश्चात ही हरेले को बोया जाता है और सभी सदस्यों को अब एक एक करके ये तिलक लगाया जा रहा है।
ले उठा
और एक और चीज़ मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ आपको, जितने भी सुहागन स्त्रियाँ होती हैं उनको इस तरह से देखिए नाक से तिलक लगाया जाता है। पिंकी के पूरे देखिए नाक से ही पूरा तिलक लगाया, दिखाना एक बार, ये देखिए पूरा नाक से तिलक लगाया गया है। तो ये हमारे पहाड़ों की परंपरा है इस तरह से नाक से तिलक लगाने की। तो ये मैम ओरोविल से आई हुई हैं, पौंडीचेरी से, वो भी काफ़ी दिन से हमारे साथ में। तो यहाँ पे जितने भी हमारे पर्व इस बीच में आ रहे हैं उन सभी को सेलिब्रेट करने का मौका उनको भी मिल रहा है। तो यहाँ पे उनको भी मम्मी इस तरह से तिलक लगा रही है, ये देखिए। <laughs> तो फाइनली आज हमारे उत्तराखंड के पावन पर्व Harele ki buwai हो चुकी है और आज से लगातार नौ दिन तक पूरी तरह से उसकी देखरेख की जाएगी, उसमें पानी डाला जाएगा सुबह शाम, और उसके बाद नौवें दिन पूरी तरह से अच्छी तरह से इसकी गुड़ाई की जाती है। निराई गुड़ाई के बाद दसवें दिन जब Harela पूरी तरह से तैयार हो जाएगा फिर उस दिन इसको सुबह काटा जाता है और सबसे पहले अपने गांव का जो अपने घर का जो भूमिया मंदिर होता है उसमें चढ़ाया जाता है और अपने इष्ट का जो मंदिर होता है वहाँ चढ़ाया जाता है, और फिर जो अपने गांव का मंदिर होता है वहाँ पे दो अलग से ढकनी वहाँ पे भेज दी जाती है मंदिर में चढ़ाने के लिए, और वहाँ पे बड़े एक उत्सव के रूप में हरेले के पर्व को मनाया जाता है। और साथ ही साथ में घर में भी विशेष रूप से कई सारे पकवान बनाए जाते हैं पारंपरिक तरीके से, और पूरे अच्छे पूरे जोश खोश के साथ में, पूरे उत्साह के साथ में इस त्यौहार को मनाया जाता है, क्योंकि विशेष पर्व जो उत्तराखंड के हमारे लोक पर्व हैं उनमें एक विशेष दर्जा है हरेले का। और विशेष रूप से क्योंकि हरियाली का त्यौहार है, क्योंकि हरेले के समय सारी फसलें ऑलमोस्ट तैयार होती हैं, जितनी भी सब्जियां हैं, जितनी फसलें फसलें हैं और जितने भी फल हैं वो ऑलमोस्ट हरे के लिए हरेले के टाइम में तैयार हो जाता है। और सबसे पहले भगवान को चढ़ाया जाता है, क्योंकि सेब वगैरह जितने भी फल हैं ना ये सारे हरेले के समय में तैयार रहते हैं और भगवान को सबसे पहले ऑफरिंग दी जाती है, उसके पश्चात ये खाए जाते हैं या मार्केट सप्लाई की जाती है। तो ये परंपरा पहले से चली आ रही है, इसलिए इसे हरियाली का और खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आज आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। ब्लॉग पसंद आए प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और यदि आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए। बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि कोई भी हमारा नया ब्लॉग पब्लिश होता है तो नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मिल जाएगा। तो इसी तरह से हमारे साथ हमेशा से बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए ब्लॉग में, तब तक के लिए राधे राधे।